दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं कुछ ऐसे स्पेस सेविंग फरनीचर जो कि घरों में आपके काफी जगय बचाएंगे तो अगर आपका भी घर छोटा है तो आपको ये वीडियो जरूर से देखनी चाहिए तो शुरुआत करते हैं इस अपने पहले फरनीचर के साथ निकालिए जो कि एक प्लैटफॉर्म जैसे बन जाएंगे जिसमें कि आप अपना जरूरी समान वगयरा रख सकते हैं तो देखा जाए तो ये एक तरीकी की डिजाइन लगती है जिसे की दिवार पर आपको लगाना है एक शोपीस की तरह लेकिन ये आपके लिए शोपीस ए जिसमें से सबसे ज़दा कॉमन होता है बहुत से घरों में डवल बेट का इस्तिमाल किया जाता है लेकिन प्रॉब्लम ये हो जाती है कि वो साइज में काफी ज़दा बड़े होते हैं जिनने की एक जगह से दूसरी जगह पर मूफ करना बहुत मुश्किल होता है साथ ही और अगर आपका घर छोटा है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत करते हैं डवल बेट इसी प्रॉब्लम के सल्यूशन के लिए बनाया गया है खास तोर पर इस तरीके के फरनीचर को जो की देखने में तो एक छोटे से काउच जैसा लगता है जिसका इस्तमाल आप एक सोफे की बचाएगी साथी लुक वाइस भी काफी जदा अलक्सी रहती है तो अगर आप घर में जगह कम है और आप भी एक बहतरीन टाइप का डवल बेट तलाश रहों जो कि आपका सोफा और डवल बट दोनों की तरह काम करें तो इस तरीके का फरनीचर एक बहतरीन सल्यूशन है अगर आप कहीं ऐसी जगह रह रहे हैं जहां पर जगह की थोड़ी सी कमी है या फिर अगर आप अपने ओफिस या फिर ट्रैवल परपस के लिए एक ऐसा चोटा सा पोटेबल फिर चाते हैं जिसका इस्तमाल आप बड़ी ही आसानी से अपने ड्रिंक्स को ठंडा रखने के ले कर पाएं तो ये चीज़ काफी कमाल की रहती है इस फिर इसके साइस की बात करी जाए तो ये इतना ज़्यादा चोटा होता है कि इसे आप अपने टेबल पर भी सजा कर रख सकते हैं यानि कि इसका इसका इस्तमाल ओफिस वगएरा में भी आसानी से किया जा सकता है हाला इसे ट्रैवल पर ले जाना भी एक बैटर ओप्शन आपके लिए रहेगा तो मौसम कैसा भी हो अगर आप भी अपनी ड्रिंक्स को इंज्वाए करना चाहते हैं तो इस्तमाल कर सकते हैं इस तरीकी के छोटे से पोर्टेबल फ्रिज को जो की साइज में काफी ज़्यादा च को ट्राइ करके देख सकते हैं इस फरनीचर में कमाल की बात तो यह होती है कि नॉर्मल देखने में ये आपको एक काउच जैसा लगेगा जिसका इस्तमाल आप नॉर्मली अपने डाइनिंग हॉल में कर सकते हैं लेकिन काउच पर बैठे बैठे अगर आपको आराम करने की पाएंगे तो अगर जगे कम है और अगर आप एक ऐसा फरनीचर ढूंड रहे हैं जो कि आपके लिए एक एमरजेंसी कंडिशन में यूज होने वाला फरनीचर बने जिससे कि अगर को रिलेटिव आ जाए और आप उसे अचानक बैड बनाना चाहें तो इस्तमाल कर सकते हैं इस तरीके के काउच को अगर आप अपने कपणों को घर पर ही प्रेस करते हैं तो आपको जरुद Tea काम बढ़ ही आसानी से कर पाएं लेकिन आरर आर न बोर्ट साइस में थोड़े से बड़े होते हैं जिननेकी एक जीघे के रखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है और जब भी आपको जरुद परती है इस iron board की तो बस इसे बाहर निकाले और अराम से कपड़े प्रेस करते रही है वही दोस्तो इसकी जो position होती है वो adjustable होती है तो आप अपने comfort के हिसाब से इसकी position को भी adjust कर सकते हैं जो कि एक और भी अच्छी बात है और जरुरत ना होने पर आप इसे फिर से अपनी wardrobe या almira में pack कर देते हैं जिससे कि ये ना तो आपके घर में ज़्यादा जगे घेरेगा और ना ही लोगों को दिखाई देगा तो कमाल का इस तरीके का system रहता है अगर आप भी अपने घरों में ही प्रेस करते हैं अपने कपड़े तो इस तरीके के ironing board को दोस्तो अगर आप अपने घर में model और kitchen बनवा रहे हैं तो इस तरीके के arrangement को setup करवा सकते हैं आप भी अपने kitchen में इसकी खास बात ये रहती है कि normal तो देखने में ये एक चोटी सी draw जैसा होगा जिसे कि जैसे ही आप बाहर निकालेंगे तो आपको एक पूरा setup में देखने को मिल जाएगा जिसमें कि आपको paper towel लगी हुई देखने को मिल जाएगी जिसके इस्तेमाल आप kitchen के अंदर साफ भी देखने को मिल जाता है जिसमें कि आप cleaners वगयरा भी रख पाएंगे तो दोस्तो मॉडिलो की चन में इस तरीके का system काफी ज़दा मज़ेदार रहेगा क्योंकि साफ साफाई से related चीजों को रखने के लिए काफी valuable होता है दोस्तो आजकल टाइम चला है work from home का जहाँ पर लोग अपने office का काम अपने घर पर ही करते हैं और इस दौरान आपको office work space की कमी काफी खलती होगी तो इसके लिए अगर आप अपने घर पर ही एक ऐसा चोटा सा work space बनाना चाहते हैं जहाँ पर आप अपने office का काम या फिर study वगएरा आराम से कर पाएं तो ये system काफी मज़ेदार रहता है इस furniture की खास बात ये होती है कि ये size में बहर स्लिम सा होता है जिसे कि आप एक घर की दिवार पर इसे लगा दिया जाएगा साथी mobile और computers के power adapter लगाने के लिए ports भी दे रखे होंगे इसका नीचे के हिसे को कुछ ऐसा बनाया जाता है जहां पर आपने files वगएरा और जरूर document वगएरा भी रख सकते हैं जो कि आपको एक छोटा सा free space मिल जाता है तो इस तरीके से बहुत छोटी सी जगे में आप अपने office को तियार कर सकते हैं जो की काम करने का एक अलग level पर environment बिल्ट करेगा तो दोस्तो कमेंट करके बताएगा कि आपको इस तरीके का work space कैसा लगा दोस्तो कीचन के अंदर जो cabinets वगेरा बनाया चाते हैं वो काफी height पर रहते हैं तो अगर आप किसी ज़रूरी समान को निकालना चाते हैं तो आपको एक stool की जरूरत होगी या फिर बहुत ज़दा दिक्कात आती है उसे निकालने में और जब भी आपको समान को बहार निकालना हो तो बस इसे नीचे की तरफ पूल करिए समान निकालीजे और फिर जैसे ही आप release करते हैं तो ये खुद बखुद ऊपर चला जाएगा और इसके doors भी automatic close हो जाते हैं तो इस तरीके से ये चीज़ काफी कमाल की रहेगी आपके model kitchen के अंदर जिससे कि अगर आपको कोई समान निकालना है तो आपको stool लगाने की जरुवत नहीं पड़ती है तो काफी कमाल का ये system रहता है जो की model kitchen में काफी ज़दा popular होने वाला है दोस्तो अब मैं आपको एक ऐसा कमाल का furniture दिखाने वाला हूँ जो की आपको यकीनन काफी पसंद आएगा दोस्तो normally घरों में dining room में आपको एक center table देखने को मिल जाएगी जिसे की chairs के बीचो बीच रखा जाता है तो ये भी एक तरीकी की center table ही होती है जिसका इस्तमाल आप normally कर सकते हैं लेकिन आप दोस्तो अगर आप इसे dining table में बदलना चाहें तो उसके भी options आपको इसी table में इसके नीचले हिस्से में आपको थोड़ा सा space भी देखने को मिल जाता है तो dining table से related जो भी चीज़े हैं आप इस table के अंदर की तरफ रख सकते हैं जो कि एक तरीके का hidden space रहेगा तो अगर आप अपनी plates या फिर बहुत सारी चीज़ों को रखना चाहते हैं तो इसके अंदर आपको proper जगह मिल जाएगी तो इस तरीके की dining table देखने में तो एक center table जैसी लगती है लेकिन इसका इस्तमाल एक dining table के तौर पर भी किया जा सकता है तो इस कमाल के furniture के लिए दोस्तों एक laptop बनता है नॉर्मली देखने में तो ये आपको एक छोटी सी अलमीरा जैसा लगता है जिसे कि आप कहीं भी रख सकते हैं लेकिन जब भी आप इसे open करते हैं तो इस तीन हिस्तों में open होगा यानि कि इसके जो doors रहेंगे उसमें भी आपको proper space मिल जाएगा और इसके बीचों बीच तो लहेगा तो comment करके बताएगा दोस्तों आपको ये चीज़ कैसी लगी है वही वीडियो में दिखाएगा किसी भी furniture को अगर आप खरीदना चाहते हैं या फिर उसकी price के बारे में जाना चाहते हैं तो उनके links आपको description box में देखने को मिल जाएगे वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा आज की इस वीडियो में इतना ही तब तक लिए नमस्कार दोस्तों चहिंद